गर्मी के मौसम में shikanji तो आप लोगों ने बहुत बार पी होगी, मगर क्या आपने कभी सोचा बाजारों में shikanji को कैसे तैयार करा जाता है और क्यों वो स्वाद घर की shikanji में कभी नहीं आ पाता? नहीं तो चलिए आज मैं आपको दिखाती हूँ modinagar की सबसे प्रसिद्ध shikanji कैसे बनाई जाती है और साथ ही जानेंगे बिना फ्रिज और मटके के पूरा दिन पानी को ठंडा कैसे रखा जाता है, वो भी इतनी चुभती चलती गर्मी में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो shikanji बनाने के लिए सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं सारे के सारे ठेले आ चुके हैं। अब एक एक करके सारे कपड़ों को हटाया जाएगा और इसमें जितना भी कल का गंदा पानी होता है उसको निकाल के बाहर फेंक दिया जाएगा और उसके बाद सबसे पहले ड्रम की सफाई करी जाएगी। इसे अच्छे से पानी से साफ करा जाता है ताकि इसमें कोई भी कीटाणु ना पनप सके। तो एक एक करके पानी डाल के ड्रम को अच्छे से घुमा घुमा के इनकी सफाई करी जाएगी और उसके बाद बारी आती है इसमें साफ पानी भरने की। तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे shikanji बनाने के लिए यहाँ पे भैया इस्तेमाल करते हैं आरओ का पानी, जिसे देख के मेरे को तो बहुत खुशी हुई। तो बिल्कुल शुद्ध साफ पानी को अच्छे से ड्रम के अंदर भर दिया जाएगा। यहाँ पे एक बारी में ड्रम के अंदर 20 लीटर पानी आ जाता है। तो पानी को अच्छे से भरने के बाद ड्रम को करा जाएगा बंद और उसके बाद बारी आती है बर्फ़ की। तो यहाँ पे हमारी बर्फ़ की बड़ी बड़ी सिल्ली आ चुकी है। एक एक करके सारे ठेलों पे बर्फ़ रखी जाएगी और उसके बाद बर्फ़ तोड़ के ड्रम के चारों तरफ भरने का कार्यक्रम शुरू करा जाएगा। उससे पहले बारी आ जाती है ड्रम के अंदर चीनी डालने की। तो यहाँ पे एक एक करके हर एक पोटले में चीनी खोल के अच्छे से ड्रम के अंदर डाल दी जाएगी और चीनी को बिल्कुल अच्छे से चला चला के घोल बना के इसका तैयार कर लिया जाएगा। अब बारी आ जाती है बर्फ़ की। तो एक एक करके बड़े से सुए की सहायता से बर्फ़ को तोड़ा जाएगा और ड्रम के चारों तरफ ये जो लकड़ी का ड्रम देख रहे हैं ना, इसी के अंदर बर्फ़ को अच्छे से भर दिया जाता है। एक एक करके सारे भैया लगे हुए बर्फ़ को तोड़ते जा रहे हैं और ड्रम के चारों तरफ भरते जा रहे हैं। अब इस ड्रम में बर्फ़ से अच्छे से ठंडक बनाए रखने के लिए बर्फ़ के साथ साथ इसमें जाएगा ढेर सारा नमक, क्योंकि यही है वो देसी जुगाड़ जो कि बिना फ्रिज और मटके के shikanji को पूरा दिन ठंडा रखता है। तो ढेर सारी बर्फ़ और नमक डालने के बाद बारी आती है इसे ठंडा करने की, जिसके लिए एक एक करके हर एक ड्रम को अच्छे से घुमाने का कार्यक्रम शुरू करा जाएगा और कोशिश करी जाएगी कि धीरे धीरे ड्रम के अंदर बर्फ़ जमनी शुरू हो जाए, तभी तो ये पूरा दिन चल पाएगा। इसके लिए सबसे पहले ड्रम खोल के इसकी जांच करी जाती है कि बर्फ़ जम भी रही है या नहीं। जैसे जैसे देखा जाता है कि बर्फ़ जम रही है, उसको चारों तरफ से किनारों से बर्फ़ को निकाल के बीच में डाल दिया जाता है। अब ड्रम को दोबारा से बंद करके तेज़ी से घुमा घुमा के बर्फ़ को जमाने का कार्यक्रम और तेज़ी से करा जाएगा। इस कार्य में बहुत मेहनत लगती है क्योंकि घंटों तक इसे आपको ऐसे ही चलाना होता है। करीबन दो घंटे की कड़ी मेहनत के बाद जाके बर्फ़ जमती है। तो आप सोच सकते होंगे कि, कि एक गिलास जो कि मिलता है आपको मात्र दस और पाँच रुपये में, उसको बनाने के पीछे भैया की कितनी मेहनत होती है। तो सबसे पहले एक एक करके सारे ड्रमों की जांच करी जाएगी, उनमें बर्फ़ बिल्कुल बेहतरीन तरीके से जमाई जाएगी और जितनी भी चारों तरफ बर्फ़ जम रही है उसको अच्छे से खुरच खुरच के पानी के अंदर ही डाल दिया जाएगा और फिर और तेज़ी से ड्रम को घुमाने का कार्यक्रम शुरू कर दिया जाएगा दोबारा से। एक एक करके सारे के सारे ड्रम ऐसी तेज़ी से घूमते रहेंगे जब तक बिल्कुल अच्छे से बर्फ़ जम ना जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे के सारे भैया लगे हुए कड़ी मेहनत से हर एक ड्रम को अच्छे से जमाया जा रहा है बर्फ़ को और जैसी ही बर्फ़ बिल्कुल अच्छे से जम के तैयार हो जाएगी, यहाँ पे हमारे ड्रम को खोला जाएगा, उसकी जांच करी जाएगी और जितनी भी किनारे में बर्फ़ जमी है उसको भी बीच में निकाल के डाल दिया जाएगा।
यहाँ पे आप देख सकते हैं चारों किनारों से अच्छे से बर्फ़ को खुरचा जा रहा है और बीच में जो ये बर्फ़ और चीनी का पानी तैयार हुआ है उसमें ही इसको मिलाया जा रहा है। एक एक करके सारी की सारी बर्फ़ और चीनी का अच्छा सा घोल बना के तैयार कर लिया जाएगा। उसके बाद दोबारा से ड्रम को करा जाएगा बंद और बारी आ जाती है अब ठेले को सेट करने की। तो सबसे पहले ड्रम को बंद करके चारों तरफ से इसकी सफाई करी जाएगी, दोबारा से थोड़ा सा घुमाया जाएगा और जो लाल कपड़ा होता है जो कि सबसे प्रसिद्ध है shikanji वाले भैया का, उसको अच्छे से चारों तरफ लगा दिया जाता है। इसको इसलिए लगाया जाता है ताकि जो ठंडक है ना वो बरकरार रह सके। अब अच्छे से ठेले की सफाई करी जाएगी। सबसे पहले ड्रम का जो ये मुखड़ा होता है वो आ चुका है, यहाँ पे नींबू आ चुके हैं। नींबू को भी अच्छे से धो के साफ़ करा जाएगा और नींबू को साफ़ करने के बाद इसे एक बड़ी सी टोकरी में भर के रख लिया जाएगा। इसे बिल्कुल अच्छे से सजा के रखा जाता है। फिर बाकी के सामान को भी ठेले के ऊपर रख दिया जाता है, जैसे कि मसाला, चक्कू, पानी, इनका छाता, हर एक चीज़ को अच्छे से रखने के बाद भैया जी चल लेते हैं अपने ठिये की ओर। और फिर बारी आती है अपने ठिये पे एक एक करके हर एक किसी को आते जाते shikanji का स्वाद चखाने की और उसकी गर्मी दूर करने की, जिसके लिए सबसे पहले ग्लास के अंदर जाता है नींबू। तो यहाँ पे भैया जी ने नींबू ले लिया है। अब नींबू का रस निकालने वाली मशीन के द्वारा नींबू का रस निकाला जाएगा और उसके बाद इसमें डाला जाएगा काला नमक। और काले नमक के बाद बारी आ जाती है अपने मीठे पानी की, जो कि सुबह तैयार करा गया था। और मीठा पानी ग्लास में भरते ही हमारी shikanji हो जाएगी तैयार। आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, पसंद आए तो अपने दोस्तों से शेयर करना मत भूलेगा। मैंने ये shikanji पी, मेरे को तो ये shikanji पी के मज़ा ही आ गया और गर्मी से राहत भी मिल गई। इसी के साथ मैं आपसे मिलूंगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।